नमस्कार, Total Health में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं संजीव उपाध्याय।
नमस्कार, स्वागत है आपका Total Health में। मैं हूं किरण भारद्वाज।
चाणक्य ने लिखा है कि अपना जीवन, अपनी जान बचाने के लिए अपनी अगर सारी पूंजी भी खर्च कर दी जाए तो वो कर देनी चाहिए। और पिछले कुछ दशकों में जो बदलाव हमने देखा है स्वास्थ्य के क्षेत्र में, वो ये कि निजी अस्पतालों और प्राइवेट क्लिनिक्स की अगर हम बात करें तो उनका जो रोल है, उनकी भूमिका है, वो स्वास्थ्य क्षेत्र में बड़ी महत्वपूर्ण है, ये हम सब जानते हैं। लेकिन पिछले कुछ दशकों में ये भी हुआ है कि इतने विज्ञापन हमारे आसपास बिखर गए हैं जो ऐसा लगता है कि हमें एक तरह से लुभाने की भी कोशिश करते हैं और कभी-कभी हमें भ्रमित करने की भी कोशिश करते हैं। जब इन विज्ञापनों में बताया जाता है कि फलां चीज़ खाइए, इससे ये हो जाता है, फलां कंपनी का ये प्रोडक्ट इस्तेमाल करिए, उससे लाभ होगा और इलाज करवा लो, उस पर डिस्काउंट भी हो जाएगा। ऐसी बहुत सी बातें हैं। लोगों को अक्सर ये लगता है ऐसी कुछ सेवाएं प्राप्त करने के बाद कि शायद उनके साथ धोखा हुआ है। बहुत दफ़ा लोगों को ये लगता है कि उनसे ज़्यादा पैसे ले लिए गए हैं। कई बार लोगों को ये लगता है कि पैसे भी ले लिए गए और इलाज भी ठीक नहीं हुआ, या जो प्रोडक्ट, जो सेवा या उत्पाद दावे के साथ बेची गई थी उससे वो लाभ नहीं मिला बल्कि नुकसान हो गया। कुछ ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी दुकान में घुसते हैं जिसपे लिखा होता है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट, बहुत छोटा सा आप पढ़ते हैं जिसमें लिखा होता है अप टू या कुछ ही चीज़ों पर, और जिन चीज़ों पर डिस्काउंट होता है वो दरअसल बहुत काम की होती भी नहीं है। ये बहुत गंभीर विषय है। क्या हमारा पूरा चिकित्सा जगत इस समय पैसे और इस सोच से चलता है कि जो पैसे के बिना हम कुछ कर ही नहीं सकते, या उसमें अभी भी बहुत कुछ ऐसा अच्छा बाकी है, बस थोड़ी बहुत कहीं कुछ गड़बड़ें हैं जिनको दुरुस्त करने की ज़रूरत है? तो आज Total Health में बहुत विस्तार से हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जो मेडिकल एडवर्टाइजिंग होती है, यानी जो प्रचार होता है ख़ासतौर पर अस्पतालों, डॉक्टरों के नाम पर, वो कितना नैतिक है या कितना अनैतिक।
जी हाँ, और साथ ही ये भी जानेंगे जब इस तरह का कोई भी विज्ञापन अखबार, रेडियो या टीवी में आता है तो उसके नीचे लिखी हुई वो छोटी छोटी लाइनें, fine prints, terms and condition apply, उसको पढ़ना कितना ज़रूरी है, कितनी सच्चाई होती है इन दावों में और ये दावे, विज्ञापन और इस तरह के क्लेम्स किस तरह से प्रभावित करते हैं लोगों को, आइए जानते हैं। सेहत और एक आकर्षक पर्सनालिटी सभी के लिए अहम विषय है। आज हर कोई आकर्षक और परफेक्ट दिखना चाहता है। कोई बीमारी होने पर इलाज के लिए हर नई तकनीक को आजमाना, बेहतर दिखने या अपने लुक्स को निखारने के लिए तरह तरह के प्रयोग किए जाते हैं और ऐसे में मैजिकल इफेक्ट की उम्मीद को कई गुना बढ़ा देते हैं इनसे संबंधित विज्ञापन।
बालों को काला, घना और लंबा बनाने की बात हो, गंजापन दूर करना, लंबाई बढ़ाना, वजन घटाना, त्वचा से दाग धब्बे गायब कर त्वचा को चमकदार बनाना, झुर्रियां दूर करना या बेदाग गोरापन पाना, इन सभी के लिए तरह तरह के उत्पाद बाजारों में उपलब्ध हैं और इनके विज्ञापन रेडियो, टीवी और अखबारों में। वहीं किसी बीमारी की पहचान की बात करें तो स्थिति कुछ अलग नहीं है। कई डायग्नोस्टिक सेंटर, लैब्स और अस्पतालों के विज्ञापन जांच की नई विधियों और नई तकनीकों से इलाज की बात करते हैं, तो कुछ अस्पताल डॉक्टरों की प्रसिद्धि को प्रचार के लिए इस्तेमाल करते हैं। ऐसे विज्ञापनों में दी गई जानकारी कितनी सही है? क्या वो उत्पाद वाकई उतना उपयोगी और असरदार है जितना बताया गया? क्या जांच या इलाज की एक नई तकनीक उस बीमारी के हर रोगी के लिए उपयोगी और आवश्यक है? इन महत्वपूर्ण बातों को विज्ञापन में स्पष्ट नहीं किया जाता। क्या विज्ञापन में उचित और पूर्ण जानकारी न देना सही है? किसी उत्पाद के जादुई असर से गंजापन दूर करने या फिर त्वचा पर बेदाग गोरापन लाने के दावे करना क्या सही है? जांच और इलाज की किसी नई तकनीक की उपयोगिता न बताकर बढ़ा चढ़ाकर उसका प्रचार करना क्या सही है? ऐसा प्रचार और विज्ञापन कितने नैतिक हैं और कितने अनैतिक?
प्रचार के जरिए अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर जानकारी गलत है, भ्रमित करने की कोशिश है और सबसे बड़ी बात कि जो दावे किए जा रहे हैं अगर उनको पूरा ही नहीं किया जाता तो इंसान करे क्या। सरकारी अस्पतालों में इलाज के लिए हम सब जानते हैं कि भीड़ बहुत है और दूसरी तरफ अगर निजी अस्पतालों का रुख किया जाए तो वहां इलाज महंगा बहुत है। शहाब जाफरी कहते हैं, तू इधर उधर की न बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लुटा, मुझे राहज़नों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। आज हम क्यों ना विशेषज्ञों से, डॉक्टरों से और इससे जुड़े हुए जो लोग हैं उन सब से ये समझने और पूछने की कोशिश करें कि ये जो विज्ञापन जो हम देखते हैं आए दिन अस्पतालों के बारे में, लैब्स के बारे में, ये दावे कितने सही होते हैं, कितने गलत होते हैं।
जी हाँ, और विस्तार से ये भी जानेंगे कि अगर इस तरह के दावे कोई करता है जिनमें सच्चाई नहीं है तो कोई भी व्यक्ति क्या कर सकता है, किसके पास जाना चाहिए और किस तरह के लीगल एक्शंस लिए जा सकते हैं इसके खिलाफ। इस विषय पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में विशेषज्ञों का खास पैनल मौजूद है। हमारे साथ हैं एम्स के director doctor M C Mishra, doctor Ashok Seth, chairman Fortis Escorts Heart Institute, doctor Sneh Bhargava, medical director Sitaram Bhartiya Institute for Science and Research और doctor Sanjeev Malik, health care consultant. आप सभी का स्वागत है।
तो आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर मिश्रा, आपसे ही शुरू करें चर्चा को।
इतने विज्ञापन हम सब देखते हैं और पिछले कुछ दशकों में जो परिवर्तन हमने देखा है बहुत अटपटा भी लगता है। अगर हम इस दृश्य को आज हम समझने की कोशिश करते हैं कि जहां रेडियो पर, टेलीविज़न पर, सब जगह कुछ डॉक्टरों के सफ़ेद कोट पहनकर कुछ लोग कभी टूथपेस्ट, कभी खाने पीने की कोई वस्तु, उसका विज्ञापन करते हैं। क्या ये ज़रूरी है स्वास्थ्य जगत के लिए, चिकित्सा जगत के लिए और ख़ासकर डॉक्टरों के लिए विज्ञापन में इस तरह से चीज़ों को प्रमोट करना?
देखिए, कुछ जानकारी देना तो आवश्यक है आम जनता को, क्योंकि अब हम जिस सेंचुरी में मूव कर गए हैं, अभी पॉपुलेशन बढ़ गई है, लोगों के पास अगर जानकारी नहीं होगी किसी कि कौन सा अस्पताल, कौन सा डॉक्टर वहाँ पे क्या अच्छी सेवा दे रहा है या अच्छा स्किल्ड फिजिशियन है, तो उसके जानकारी अब वो पहले वाली बात नहीं रही कि छोटी जगह है, एक डॉक्टर साहब होते थे, उनका नाम था, सब उनके पास चले जाते थे। तो थोड़ा मैं समझता हूँ जानकारी तो देना आवश्यक है, लेकिन उस जानकारी को किस तरीके से, किस रूप में दिया जाए, I think उस बात का एक हम लोग चर्चा कर रहे हैं कि खाली जानकारी देना, जैसे मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के भी एथिक्स हैं जिसमें वो कहते हैं आप अपना प्रैक्टिस जहाँ करते हैं उसको आप बता सकते हैं बिना फोटोग्राफ के, और उसके बाद अगर चेंज करते हैं आप कोई जगह तो वो भी आप बता सकते हैं बिना फोटोग्राफ के।
जी।
और इसमें पेशेंट को अट्रैक्ट करने के लिए, ल्योर करने के लिए कुछ नहीं होना चाहिए। जो मुद्दा है वो ये है कि पेशेंट्स को अपना निर्णय करने का एक तो जानकारी इसलिए दी जाती है कि वो अपना निर्णय कर सकें। जैसे हमारे पास कोई भी पेशेंट आता है तो दो तीन ऑप्शन है, हम उनको पूरी जानकारी दे के फिर कहते हैं अब आप डिसाइड करिए।
हम्म।
भारत में ये ज़रूर है कि पेशेंट फिर भी चूंकि डॉक्टर्स में इतना ट्रस्ट रखते हैं, आज भी मैं कहूँगा ट्रस्ट डेफिसिट भी है बट ट्रस्ट भी है, जिसमें वो ये कह देते हैं कि डॉक्टर साहब जो आप ठीक समझें करें।
जी।
और उसमें कई बार डॉक्टर्स की अपनी बायस होती है, वो जिस प्रकार की टेक्निक इस्तेमाल कर रहे हैं वो उसके बारे में ही बताते हैं, दूसरी टेक्निक के बारे में नहीं बताते हैं, या कुछ इमोशन डालते हैं या पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं।
हम्म।
तो उससे पेशेंट को, अब जैसे मैं एक एग्जाम्पल दूंगा जो शायद बाद में भी चर्चा में आएगा, टेक्नोलॉजी का, कि टेक्नोलॉजी का और जो आज हम बात कर रहे हैं, कोई भी मेडिकल प्रैक्टिस है वो एविडेंस बेस्ड होनी चाहिए।
जी। जी।
मेरे मैं ऐसा फील करता हूँ वो बात उतनी वजनदार नहीं है जितना अगर एविडेंस किसी ने जनरेट अच्छा कर दिया है और उसके क्राइटेरिया है कि अच्छा एविडेंस क्या होता है और वो मिल सकता है लिटरेचर में।
हम्म। हम्म। जी। डॉक्टर अशोक सेठ, जो बात डॉक्टर मिश्रा ने उठा दी है कि जानकारी पहुंचाना ज़रूरी है, लेकिन अभी की जो स्थिति है, वर्तमान स्थिति, जानकारी पहुंचाने से ज़्यादा की स्थिति आ गई है। क्लेम्स भी किए जा रहे हैं, दावे भी किए जा रहे हैं, नई टेक्नोलॉजी को लेकर ये भी कहा जा रहा है कि इस बीमारी के सभी रोगी हैं, सभी के लिए ये टेक्नोलॉजी या तकनीक फ़ायदेमंद है।
कितनी हानिकारक या खतरनाक स्थिति आप मानते हैं जहां पर एक टेक्नोलॉजी है, मान लिया कि उसकी अच्छाइयां भी हैं, लेकिन सबके लिए उतना ही फायदा होगा या हमारा प्रोडक्ट सभी के लिए उतना अच्छा है, या एक मैजिकल इफेक्ट की जो बात आती है कि ये कीजिए तो ऐसा हो जाएगा, कितना सही या कितना घातक?
You know Kiran ji, आपने बहुत इंपॉर्टेंट सवाल रेज किया। आई, मैं डॉक्टर साहब से टोटली अग्री करता हूँ और सब सब यहाँ पे अग्री करेंगे कि एडवर्टाइजिंग एक ऐसा मीडियम है जिससे हम बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, लोगों को जानकारी दे सकते हैं, कहाँ ट्रीटमेंट कराएं, किस तरह की ट्रीटमेंट सुविधाएं उपलब्ध हैं, चाहे वो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हो चाहे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हो। मुद्दा सबसे बड़ा ये है कि इंफॉर्मेशन और हेल्थ केयर डिलीवरी के लिए तो बहुत यूजफुल टूल है, बट ये मिसयूटिलाइज हो रहा है। तो मुद्दा ये है कि किस तरह हम पब्लिक और सोसाइटी को प्रोटेक्ट करें कि गलत information, false information, deceptive information, जो कि मिसचीवियस इंफॉर्मेशन है, मिस इंफॉर्मेशन मैं कहूँगा, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस, किस तरह हम पब्लिक को बचाएं और सोसाइटी।
जी,
और आज का मुद्दा यही है कि सोसाइटी को किस तरह से प्रोटेक्ट किया जाए, क्योंकि ये एक प्रोलिफरेशन होता जा रहा है और इस मिलियो में जिसमें कि बिजनेस एंगल देखा जा रहा है, जिस तरह से प्रॉफिटेबिलिटी देखी जा रही है और जिस तरह से नए नए सुविधाएं प्राप्त हो आ रही हैं हर एक जगह पर किसी भी क्षेत्र में, तो एक कंपटीशन सा डेवलप हो रहा है।
जी
इम्पॉर्टेंट ये है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस और एथिक्स डॉक्टर्स के लिए तो हैं, बट इस क्षेत्र में कई और क्षेत्र में टोटली डिवॉइड हैं और हमें एज डॉक्टर्स उन रूल्स और रेगुलेशंस को ज़रूर फॉलो करना है, बट एक बड़ा व्यू लेना है कि मिस इन्फॉर्मेशन, मिस रिप्रेजेंटेशन को बड़े गौर से देखा जाए और उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जाए, सो that misleading और डिसेप्शन जो भी एडवर्टाइजमेंट्स होती है उनको चार सौ बीसी से अलावा और किसी तरह से समझना, इनफैक्ट चार सौ बीसी की तरह ही समझना चाहिए।
जी।